घूंघट में मधु ससुराल की दहलीज पर खड़ी थी, तभी मुस्कुराहट से Sarita स्वागत करवाते हुए बोली।
आओ दुल्हन, हमारे गरीब खाने में तुम्हारा स्वागत है। दाहिने पांव से कलश गिराओ।
गृह प्रवेश करके मधु सास के पांव छूकर प्रणाम करती है।
माँ जी, मुझे आशीर्वाद दीजिए कि मैं इस घर की बहू होने का परम धर्म निभा सकूं। सदा सुहागिन रहो बहू।
तभी निभा मधु के दमकते चेहरे को देखकर बोली।
अरे वाह मधु भाभी, बड़ा सुंदर ब्राइडल मेकअप करवाया है आपने। देखो ना माँ, भाभी का चेहरा कितना गुलाब जैसा खिल रहा है। तू भी ना निभा, नजर मत मार मेरी लक्ष्मी सी बहू को। माँ जी, अपनों की नजर थोड़ी ना लगती है। और निभा दीदी, मैंने मेकअप करवाया नहीं था, बल्कि अपने आप किया है। है भाभी, फिर तो आपने पक्का ब्यूटी पार्लर सीखा होगा। माँ के पास इतने पैसे ही कहाँ थे कि वो मुझे लाखों रुपए का कोर्स करवा पाती। बस देखा देखी सीख लिया। बहू बेटियों के हाथ में सिलाई, कढ़ाई, मेहंदी, पार्लर का हुनर तो होना ही चाहिए। क्या पता कब की घड़ी कैसी पड़ जाए, तो कम से कम हाथों में हुनर रहेगा तो इंसान कमा खा तो सकेगा।
Sarita की बात जितनी असहज कर देने वाली थी उतनी ही वास्तविक भी। कल तक मधु गरीब मायके की बेटी थी जिसे ससुराल भी गरीब मिला था, जिसमें कमाने वाला पवन इकलौता था। मधु ने एक भली गृहिणी की तरह घर की जिम्मेदारी संभाल ली। दिन बीतने लगे और एक सुबह।
क्या हुआ ननन जी, मुंह क्यों लटका है? देखो ना भाभी, मेरे चेहरे पर कितनी झाइयां आ गई हैं। दो दिन में मेरे स्कूल में प्रतियोगिता है, ऐसा चेहरा लेकर थोड़ी ही जाऊंगी। बस इतनी सी बात, तुम्हारी भाभी है ना, मैं इन झाइयों को छूमंतर कर दूंगी।
गरीब बहू को बिना सीखे भी ब्यूटी पार्लर का पूरा पूरा ज्ञान था। वो नींबू और नीम के पत्तों से फेस पैक तैयार करके निभा को लगा देती है, जिससे न सिर्फ उसके चेहरे की झाइयां चली जाती हैं बल्कि निखार भी आ जाता है।
है भाभी, आपने ऐसा क्या किया जो मैं इतनी सुंदर दिखने लगी?
तभी दरवाजे के बाहर से गुजरती हुई प्रीति आती है।
नमस्ते Sarita आंटी जी, कैसी हो? सुना है पवन भैया की शादी कर दी, तो सोचा अब आई ही हो तो देखती चलूं। यही है पवन की बीवी, बिटिया देख लो।
मधु का चेहरा किसी शीशे की तरह चमक रहा था, क्योंकि वो कभी नींबू नीम तो कभी हल्दी चंदन लगाती रहती थी।
अरे वाह काकी, पवन भैया की किस्मत तो बड़ी अच्छी है, हूर की परी मिली है। वैसे इस गांव में बड़ी दिक्कत है, आज तक एक भी ब्यूटी पार्लर नहीं। अब ऐसे चिलचिलाती धूप में दो किलोमीटर दूर मार्केट में जाना पड़ेगा। अरे उसकी जरूरत नहीं पड़ेगी दीदी, मेरी भाभी का पार्लर का सारा काम आता है, चाहे तो आप फेशियल करवा लो इनसे। हाँ तब तो मेरे लिए बढ़िया हो जाएगा। वैसे भी इस मिर्च जैसी धूप में मेरा जाने का मन नहीं था।
पूरी मेहनत और लगन से गरीब बहू बड़ी बारीकी से स्टेप बाय स्टेप फेशियल करती है।
जी आपका फेशियल हो गया, ये लीजिए, शीशे में देख लीजिए।
कस्टमर गरीब बहू के हाथों के काम से बहुत खुश होते हैं और खूब बढ़ाई भी करते हैं।
अरे वाह, आप तो अच्छा खासा काम जानती हैं पार्लर का, तो फिर पार्लर क्यों नहीं खोल लेती? भगवान ने आपको हुनर दिया है तो इसको काम में ले आइए।
उस कस्टमर के कहने पर बहू और गरीब ससुराल वाले सोच विचार करते हैं और Sarita गहनों का एक पुराना डिब्बा निकालती है जिसमें कुछ पुराने चांदी के गहने थे।
बहू ये ले, इससे कुछ मदद हो जाए तो अपना एक खुद का पार्लर खोल ले, क्या पता तेरे हाथों ईश्वर ने इस घर की गरीबी मिटनी लिखी हो।
ससुराल वालों के साथ से घर की झोपड़ी के आधे हिस्से में पर्दा डालकर गरीब बहू ब्यूटी पार्लर शुरू करती है और घर के बाहर सस्ते दाम का बोर्ड लगा देती है। उसके ठीक सामने सिमी का एसी ब्यूटी पार्लर था।
अच्छा जी, तो इस गरीब ने मेरी देखा देखी ब्यूटी पार्लर खोला है। हम्म, बट she don't know कि इस झोपड़पट्टी वाले ब्यूटी पार्लर में कोई नहीं जाएगा।
लेकिन सिमी की सोच का उल्टा ही होता है। हर एक औरत अब आईब्रो बनवाने से लेकर मेकअप करने के लिए गरीब बहू के ही ब्यूटी पार्लर में आती, जबकि सिमी का ब्यूटी पार्लर खाली रहता।
अरे मुझे ना हल्का फुल्का मेकअप करवाना है और जूड़ा बनवाना है, कितना लोगी? जी वैसे तो जूड़ा बनाने और मेकअप करने का मैं पाँच सौ लेती हूँ, पर आप पहली बार आई हैं इसलिए जो खुशी से दे दीजिएगा।
गरीब बहू की बोलचाल नरम होने के चलते ही कस्टमर उसी के ब्यूटी पार्लर में आती, जिससे उसे दो महीनों में ही अच्छी कमाई होती है। पर जैसे जैसे जेठ आषाढ़ का मौसम शुरू होता है, गर्मी का तापमान 45 डिग्री के पार हो जाता है, जिससे गरीब बहू के ब्यूटी पार्लर में कस्टमर लगभग आना छोड़ देते हैं। लेकिन वो रात के देर देर पार्लर में बैठी कस्टमर के आने का रास्ता देखती रहती।
अरे बहू, अब इतना ब्यूटी पार्लर बंद कर दे, आठ बज गए हैं, इतनी रात बिरात में कौन आएगा? जी माँ जी।
पूरा परिवार खाने बैठता है, बहू सबको खाना परोसती है।
जी भाभी, ये इतनी बड़ी दुर्गंध कहाँ से आ रही है, नाक भी नहीं दिया जा रहा। सब्जी खराब हो गई, देखो इसमें भूई लग गई है। इतनी बेहिसाब की गर्मी जो पड़ रही है, इस गर्मी के मौसम ने तो हम जैसे गरीबों का जीना मुहाल कर दिया है। बहू डिब्बे में जो नींबूरा का अचार रखा है वो ही ले आ, उसी से रोटी खा लेंगे। माँ जी अचार तो सारा खत्म हो गया।
हे भगवान, एक तो यह गरीबी, ऊपर से गर्मी का मौसम, हम गरीबों को चैन की रोटी भी नहीं खाने देता। इतनी मेहनत से पसीना बहा कर कमाता हूं और मेरा परिवार मेरी कमाई भी नहीं खा पा रहा। कोई बात नहीं, आज नमक से रोटी खा लेते हैं। गरीब बहू का पूरा ससुराल नमक से रोटी खाने लगता है, तभी दरवाजे पर खटखट होती है।
अरे ओ पार्लर वाली, पार्लर बंद कर दिया क्या? जी नहीं, खुला है, बस आई। बहू अब क्या खाने की थाली पर से उठकर जाएगी, अन्न का अपमान होगा। माँ जी भगवान भी तो हमारा दुखड़ा देख रहा है, दो पैसे कमाने के लिए ही तो जा रही हूँ।
फिर बहू कस्टमर का मेकअप करने लगती है, लेकिन ब्यूटी पार्लर भभके से भरा होता है। वो दो तीन बार कस्टमर का मेकअप करती है, लेकिन गर्मी और पसीने से मेकअप बिगड़ जाता है।
ओफो, क्या कर रही हो? मेकअप क्यों नहीं ढंग से कर रही हो? जी जी कर रही हूँ मैडम जी। तुम रहने दो, पहले इस गर्मी का कोई जुगाड़ करो, मेरा एक घंटा बर्बाद कर दिया।
कस्टमर बगैर पैसे दिए पार्लर में से उठकर सिमी के Ac वाले ब्यूटी पार्लर में चली जाती है। गर्मियों की बड़ी हद को देखकर हर कोई एसी खोजता, जो कि गरीब बहू की ब्यूटी पार्लर में नहीं था, इसलिए उसका ब्यूटी पार्लर चलना भी बंद हो जाता है। अपने ससुराल के लिए उसने जितने भी सपने देखे थे पूरी तरीके से टूट रहे थे।
कितना कुछ सोचा था मैंने इस ब्यूटी पार्लर से करने के लिए, इस ससुराल को अच्छा बनाने के लिए, अब कोई भी सपना पूरा नहीं होगा। <laughs>
दुखी मन से रोते हुए उस गरीब बहू की आंखों से आंसू गिरे जा रहे थे। तभी एक गाड़ी आकर रुकती है और गीतांजलि नाम की एक अमीर महिला मुस्कुराकर बोलती है,
सुनिए जी, मधु जी पार्लर वाली क्या यहीं रहती हैं? गीतांजलि तुम यहाँ? <laughs>
दुखी मन से गरीब बहू अपनी सहेली के गले लगकर बहुत रोती है। वो अपने पार्लर में उसको लेकर आती है जो कि गर्मी और उमस से भरा हुआ था। फिर भी गीतांजलि वहां बैठकर अपना मेकअप करवाती है। गरीब बहू हर एक चीज बारीकी से करती है।
मधु, तुम्हारे मेकअप में कोई कमी नहीं है, बस इस ब्यूटी पार्लर में एक एसी की जरूरत है। फिर देखो मेरी प्यारी सहेली के ब्यूटी पार्लर के बाहर कस्टमर की लाइन लग जाएगी। पर इस वक्त तो मेरे पास अपने घर का खर्च चलाने के लिए पैसे नहीं है, मैं इतना महंगा एसी कहाँ से लगाऊंगी? गीतांजलि बताओ तुम। <laughs> अरे तो मुझसे ले लो, जब आ जाए तो लौटा देना।
दुख की उस घड़ी में गीतांजलि अपनी गरीब सहेली का बहुत साथ देती है और अपने पैसों से ब्यूटी पार्लर में एसी लगवाती है, जिससे पहले की तरह गरीब बहू के ब्यूटी पार्लर में कस्टमर आने लगते हैं और पार्लर फिर से चल पड़ता है।
वाह, अब लग रहा है ना ये ब्यूटी पार्लर, गर्मी नहीं लग रही, वरना पहले तो पापड़ की तरह सिक जाते थे, अब तो हम परमानेंट यहीं फिक्स हैं।
और आखिर में बहू बड़ी खुशी के साथ अपना एसी ब्यूटी पार्लर चलाती है, जिससे धीरे धीरे वो अपनी गरीबी भरे हालातों को भी सुधार लेती है।